ओम पितृदेवताभ्यो नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको पितृ एकादशी का उपाय बता रहा हूँ। सिर्फ दीपक का उपाय इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कहाँ पर आपको दीपदान करना है। पितृपक्ष की एकादशी बड़ी एकादशी है। ये एकादशी पितरों के नाम से रखी जाती है। जो व्यक्ति इस एकादशी को पितरों के नाम से पूजन करते हैं, पितृ उनके ऊपर सदा ही कृपा बनाए रखते हैं और पितृ दोष दूर हो जाता है। एकादशी का दिन बड़ा ही पवित्र दिन होता है। इस दिन सुबह स्नान करें। स्नान करने के बाद में आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है। उसके बाद पितरों की पूजा करें, भगवान विष्णु का पूजन करें, पितरों के नाम से तर्पण करें, दान पुण्य करें। अब आपको दीपदान का ध्यान देना है कि दीपक कहाँ कहाँ पर जलाने। देखो, शास्त्रों में दीपदान का बड़ा महत्व कहा गया है। पहला दीपक आपको भगवान कृष्ण के सामने जलाना है। मैं आपको जहाँ जहाँ दीपक बताऊं वहाँ वहाँ आपको दीपक जलाना है। ना पितृदोष रहेगा, ना धन की कमी रहेगी और पितृ प्रसन्न होकर के आपको आशीर्वाद देंगे। पहला दीपक आपको भगवान कृष्ण के सामने जलाना है प्रदोष काल में। पूरे दिन व्रत रखें, नियमों का पालन करें, चावल बिल्कुल नहीं खाने, ना पूजा में प्रयोग करने हैं। भगवान शिव का अभिषेक करें, पूरी पूजा करें, दान पुण्य करें पितरों के नाम से। फिर शाम को आपको प्रदोष काल में दीपक जलाने। दूसरा दीपक तुलसी माता के सामने, तुलसी माता के सामने दीपक जला करके आपको धन प्राप्ति के लिए निवेदन करना है। एक रुपये का सिक्का, एक हल्दी की गांठ और एक पीली कौड़ी, कमल गट्टा, चार चीज़ें तुलसी जी के गमले में डाल देना, बिना स्पर्श करे तुलसी जी को। दूसरे दिन उठाना, ये रात भर पड़े रहना है, पूरी एकादशी के दिन और रात पड़े रहने देना चौबीस घंटे। पहला दीपक भगवान विष्णु के सामने, दूसरा दीपक तुलसी माता के सामने, तीसरा दीपक माता लक्ष्मी के सामने। धन धन की इच्छा बोल करके, अगर आपके घर में भगवान कुबेर, लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति प्रतिमा है तो एक दीपक उनके सामने, एक ही दीपक जला दें। अगला दीपक जाएं आप मंदिर और पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके परिक्रमा करें, सात परिक्रमा करें। चौथा दीपक भगवान शिव के सामने जलाना है। इस एकादशी को दीपदान आपको जरूर करना है। दीपक का सबसे बड़ा महत्व है। चौथा दीपक भगवान शिव के सामने। पांचवा दीपक आपको चौराहे पर जलाना है। छठवां दीपक गौशाला में, गौशाला जाइए, गौ माता को आप हरी दुर्वा खिलाइए, गुड़ खिलाइए और वहाँ पर दीपक जला देना है। छठवां दीपक अपने घर के मेन दरवाजे पर। सातवां दीपक पितरों के सामने। ये सात दीपक आपको जरूर जलाने हैं। एकादशी के दिन अगर ये सात जगह आपने दीपक जला दिए, आप ज़्यादा भी जला सकते हैं, लेकिन सात दीपक कम से कम है। फिर देखना कितनी जल्दी आपकी किस्मत बदलेगी, धन आएगा, सुख समृद्धि आएगी, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। ओम नमः शिवाय। जय tulsi.